Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूँ आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 823। आज की तारीख है 29 अक्टूबर 2020। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनैकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो के एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। साथ ही साथ हमारे दोनों टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करना है for daily videos, PDF and monthly magazine. Start करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस world day for audio visual heritage कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब था 27 अक्टूबर। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, night of the restless spirits पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब था सर्बप्रीत सिंह। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। आई राइज डॉक्यूमेंट्री ने टैगोर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में उत्कृष्ट पुरस्कार जीता है। यह किस बॉक्सर के जीवन पर आधारित है? तो इसका सही जवाब है option number B, Laishram Sarita Devi. Paschim Bengal में आयोजित Tagore international film festival T I double F में बॉक्सर लेशराम सरिता देवी के जीवन पर आधारित डॉक्यूमेंट्री आई राइज ने बेस्ट फिल्म ऑन वुमेन उत्कृष्ट उपलब्धि पुरस्कार जीता है। 52 मिनट की इस डॉक्यूमेंट्री का निर्देशन राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म निर्माता और पत्रकार बोरुन थोकचोम ने किया है। I rise film division Mumbai production है। टी आई डबल एफ एक मासिक लाइव स्क्रीनिंग अंतर्राष्ट्रीय इवेंट है। प्रत्येक महीने में विश्व फिल्म उद्योग विशेषज्ञ विभिन्न श्रेणियों में 20 आधिकारिक रूप से चयनित फिल्मों की घोषणा करते हैं और उन फिल्मों में से एक को बेस्ट ऑफ द कैटेगरी पुरस्कार मिलता है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें, एक भारतीय लड़की के महाश्वेता ने लास वेगास मूवी अवार्ड्स 2020 में शॉर्ट फिल्म ग्रैंडमा टॉय में अपनी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ बाल युवा अभिनेत्री का पुरस्कार जीता है। अगला प्रश्न है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने हाल ही में पहली बार चंद्रमा की सतह पर पानी की पुष्टि की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, नासा। अमेरिकी स्पेस रिसर्च एजेंसी नासा ने पहली बार चंद्रमा की सतह पर पानी के निशान पाए हैं। पहली बार SOFIA telescope stratospheric observatory for infrared astronomy का इस्तेमाल कर चंद्रमा की उस सतह पर पानी की पुष्टि की है जहां सूरज की किरण पड़ती है।
नेचर एस्ट्रोनॉमी जर्नल में प्रकाशित परिणामों से पता चलता है कि पानी या तो छोटे उकला पिंड के प्रभाव से बना है या सूर्य से निकले ऊर्जा के कणों से पैदा हुआ है। सोफिया ने चंद्रमा के दक्षिणी गोलार्ध में स्थित पृथ्वी से दिखाई देने वाले सबसे बड़े क्रेटरों में से एक क्लेवियस क्रेटर में पानी के अणुओं का पता लगाया है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय शिपिंग राज्य मंत्री ने V O Chidambaranar port trust की डायरेक्ट पोर्ट एंट्री सुविधा शुरू की है। यह किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु। केंद्रीय शिपिंग राज्य मंत्री आईसी श्री मनसुख मंडाविया ने चिदम्बरनार पोर्ट ट्रस्ट की डायरेक्ट पोर्ट एंट्री डीपीई सुविधा शुरू की है। चिदम्बरनार पोर्ट ट्रस्ट को पहले तूतीकोरिन पोर्ट ट्रस्ट कहा जाता था। यह तमिलनाडु में स्थित है। यह एक ऑल वेदर पोर्ट है। डीपीई सुविधा से लॉजिस्टिक लागत कम होगी और कार्गो का वेग बढ़ेगा। यह कारखानों से कंटेनरों की सीधी आवाजाही को सक्षम करेगा। पोर्ट ने 30 साल के लिए डीपीई सुविधा संचालित करने के लिए केंद्रीय भंडारण निगम सीडब्ल्यूसी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। नौवहन मंत्रालय मैरीटाइम विजन 2030 पर काम कर रहा है। V O Chidambaranar port trust एक प्रमुख और कृत्रिम बंदरगाह है। बात करें तमिलनाडु की तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है monuments at Mahabalipuram, Chola temples और Nilgiri mountain railway line. National parks में आता है Indira Gandhi national park, Mudumalai national park और Gulf Mannar marine national park. Tamil Nadu की कैपिटल है चेन्नई, गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और चीफ मिनिस्टर है ई के पलानीस्वामी। अगला प्रश्न है, किस कंपनी ने फोर्ब्स वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसका सही जवाब है option number D, Samsung. Samsung ने फोर्ब्स वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 की सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है, जिसमें 750 बहुराष्ट्रीय और 45 देशों के बड़े निगमों की वैश्विक सूची है। अमेजॉन ने फोर्ब्स की सूची में दूसरा स्थान हासिल किया है, जिसके बाद आईबीएम, माइक्रोसॉफ्ट और एलजी का स्थान है। एचसीएल टेक्नोलॉजीज विश्व स्तर पर तीसवीं रैंक के साथ शीर्ष भारतीय एम्प्लॉयर है। एचडीएफसी बैंक सूची में 176वें स्थान के साथ भारत का शीर्ष बैंकिंग क्षेत्र के एम्प्लॉयर है। इसके साथ ही एनटीपीसी लिमिटेड वैश्विक स्तर पर 261 पदों के साथ भारतीय सार्वजनिक उपक्रमों के बीच सूची में सबसे ऊपर है। अगला प्रश्न है, भारत में इन्फेंट्री दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 27 अक्टूबर। सेना की शहादत और वीरता के इतिहास को याद करने के लिए 27 अक्टूबर को पैदल सेना दिवस यानी इन्फेंट्री डे मनाया जाता है। 1947 में इस दिन सेना ने अपनी जाबाजी से कश्मीर में एक मिशन चलाया था, जब कश्मीर सहित दो अन्य रियासतें भारत का हिस्सा बनी थी, तब कश्मीर में राजा हरि सिंह का शासन था।
जम्मू और कश्मीर में पाकिस्तानी आक्रमणकारियों से लड़ने में वीर सैनिकों के सर्वोच्च बलिदान का सम्मान करने के लिए 74वां इन्फेंट्री दिवस मनाया गया। इस वर्ष अमेरिकी विदेश मंत्री माइकल पोम्पियो और अमेरिकी रक्षा सचिव मार्क एंड्रयू ने राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर श्रद्धांजलि अर्पित की। यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस हर साल 28 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन का निर्माण 2002 में असीफा अंतर्राष्ट्रीय एनिमेटेड फ़िल्म एसोसिएशन द्वारा किया गया था, जो यूनेस्को का सदस्य है। अगला प्रश्न है, federation of Indian fantasy sports के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Bimal Julka. Federation of Indian fantasy sports FIFS ने बिमल जुल्का को अपना अध्यक्ष नियुक्त करने की घोषणा की है। अपनी नई भूमिका में जुल्का भारतीय फंतासी खेल उद्योग के संचालक मानकों को और मज़बूत करने के लिए सभी हितधारकों के साथ मिलकर काम करेंगे। बिमल जुल्का भारतीय प्रशासनिक सेवा IAS 1979 बैच के मध्य प्रदेश कैडर के अधिकारी हैं। वे जॉन लॉफगेन का पदभार ग्रहण करेंगे, जिन्होंने तीन वर्षों के लिए एफआईएफएस के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। लॉफगेन एक रणनीतिक सलाहकार की भूमिका ग्रहण करेंगे और उद्योग में प्रासंगिक अंतर्राष्ट्रीय निकायों के साथ सहयोग करने पर एफआईएफएस का समर्थन करेंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के साथ किस आईआईटी ने स्मारकों की बहाली के लिए इतालवी संस्थानों के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है option number C, IIT Kanpur. ऐतिहासिक स्मारकों की बहाली और संरक्षण के लिए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर आईआईटी के और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई ने इटली के दो संस्थानों के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस एमओयू के तहत गतिविधियों का समन्वय आईआईटी कानपुर के सिविल इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर मुकेश शर्मा द्वारा किया जाएगा। एमओयू को आईआईटी के का फोस्कारी यूनिवर्सिटी ऑफ़ वेनिस, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, सोप्रिंटेंडेंजा आर्कियोलॉजिया, बेले आर्टी पैसेजियो वेनिस में एक नेटवर्क बनाने और ऐतिहासिक स्मारकों के जीर्णोद्धार और संरक्षण के लिए कौशल साझा करने पर हस्ताक्षर किए गए। सभी संस्थान वैज्ञानिक अध्ययन और कौशल साझाकरण, ज्ञान का आदान प्रदान, अनुभव, शैक्षणिक सामग्री और प्रकाशन, कार्यशालाओं के संचालन, संयुक्त क्षेत्र के अध्ययन और प्रौद्योगिकी विकास के क्षेत्र में सहयोग और गतिविधियों को बढ़ावा देने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो आईआईटी जोधपुर और एनएचएआई ने हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। बात करें इटली की तो इसकी कैपिटल है रोम और करेंसी है यूरो। अगला प्रश्न है, बन्नी त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है option number A, Andhra Pradesh. Banni त्योहार निश्चित रूप से भारत में सबसे अजीब दशहरा उत्सव है। कर्नूल ज़िले के देवरगढ़ पहाड़ के पास हर साल लाठियों से मारने वाला उत्सव मनाया जाता है। इस साल जिला कलेक्टर ने कोविड 19 दिशा निर्देशों का हवाला देते हुए देवरगट्टू बन्नी उत्सव पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की थी। जनता की मंडली को रोकने के लिए कुरनूल जिला पुलिस विंग ने धारा 144 लगा दी थी। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो हाल ही में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा सरकारी स्कूलों के छात्रों के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो इसका सही जवाब है जगन्ना विद्या कनुका। बात करें आंध्र प्रदेश की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Srisailam dam Krishna, Somasila dam Penna और Polavaram project Godavari. National parks और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में आता है Papikonda national park, Srisailam tiger reserve और Pulicat lake bird sanctuary. Andhra Pradesh की कैपिटल है अमरावती, सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और गवर्नर है बिश्वभूषण हरिश्चंद्रन। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश की ओहाका खादी चर्चा में है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, मेक्सिको। हाल ही में मन की बात संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खादी के महत्व और लोकप्रियता को व्यक्त करने के लिए मेक्सिको के ओहाका गाँव का एक उदाहरण दिया। मेक्सिको में इस क्षेत्र में कई गाँव हैं जहाँ स्थानीय ग्रामीण खादी बुनते हैं। इस जगह की खादी को ओहाका खादी नाम से लोकप्रियता मिली है। ओहाका खादी एक फार्म टू गारमेंट समूह है, जिसमें लगभग 400 परिवार शामिल हैं, जो दक्षिणी मेक्सिको में पारंपरिक खेतों और घरों में रहते हैं और काम करते हैं। यह मार्क मार्कोस ब्राउन द्वारा स्थापित किया गया था, जो गांधी से काफ़ी प्रभावित थे। दो साल 1986-88 तक वह गुजरात के साबरमती आश्रम में रहे, जहाँ उन्होंने खादी के बारे में सीखा। बात करें मेक्सिको की तो इसकी कैपिटल है मेक्सिको सिटी और करेंसी है मैक्सिकन पेसो। अगला प्रश्न है, कोविड 19 महामारी के कारण कोची मुजिरिस बीएनएल के पाँचवें संस्करण को स्थगित कर दिया गया है। यह किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, केरल। प्रचलित महामारी के कारण केरल के कोची मुजीरिस बीएनएल के पाँचवें संस्करण को अगले वर्ष हेतु स्थगित कर दिया गया है। यह अंतर्राष्ट्रीय कला प्रदर्शनी पहले 12 दिसंबर से आयोजित होने वाली थी। कोची बीएनएल फाउंडेशन ने सूचित किया है कि एक्सपो को स्थगित करने का निर्णय राज्य में महामारी के चलते लिया गया है।
कोची मुजीरिस बीएनएल भारत का पहला द्विवार्षिक बीएनएल है, जो वेनिस बीएनएल जैसे प्रसिद्ध कला उत्सवों से प्रेरित है तथा दुनिया की नई कलात्मक प्रथाओं को प्रदर्शित करने के लिए एक मंच प्रदान करता है। राज्य सरकार और कुछ व्यवसायों के सहयोग से कोची बीएनएल फाउंडेशन वर्ष 2012 से इस महोत्सव की मेजबानी कर रहा है। वसुदेव कुटुंब और आधुनिकता की भावना का विकास करना, जो कि कोची के जीवंत अनुभव में निहित है। केरल में सार्वजनिक कार्रवाई और सार्वजनिक चित्रकारी की समृद्ध परंपरा को आगे बढ़ाते हुए इसे भारत में कलात्मक व्यवसाय के एक केंद्र के रूप में स्थापित करना है। भारतीय लोगों के नए आत्मविश्वास को प्रतिबिंबित करना, जो धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से एक नए समाज का निर्माण कर रहे हैं, जिसका उद्देश्य उदार, समावेशी, समतावादी और लोकतांत्रिक होना है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो कौन सा राज्य सभी पब्लिक स्कूलों में पूरी तरह से डिजिटल हाईटेक क्लासरूम मुहैया करवाने वाला पहला राज्य बन गया है? तो इसका सही जवाब है केरल। बात करें केरल की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Mullaperiyar dam Periyar, Idukki dam Periyar और काकी डैम काकी। नेशनल पार्क्स में आता है Anamudi Shola national park, Mathikettan Shola national park, Pampadum Shola national park और पेरियार नेशनल पार्क। केरला की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान और चीफ मिनिस्टर है पिनारई विजयन। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो आई राइज डॉक्यूमेंट्री लैशराम सरिता देवी पर आधारित है। Water on the surface of moon NASA ने इसकी पुष्टि की है। वी और चिदम्बरनार पोर्ट ट्रस्ट तमिलनाडु में स्थित है। फोर्ब्स वर्ल्ड्स बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 में सैमसंग ने टॉप किया है। इन्फेंट्री डे अक्टूबर 27 को मनाया जाता है। Federation of Indian fantasy sports के चेयरमैन है बिमल जुल्का। मॉन्यूमेंट्स के रिस्टोरेशन के लिए आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और आईआईटी कानपुर ने इटालियन इंस्टीट्यूट्स के साथ एमओयू पर साइन किए हैं। बन्नी फेस्टिवल आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है। फेमस ओहाका खादी मेक्सिको में पाया जाता है। कोची मुजीरिस बीएनएल केरला में आयोजित किया जाता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, federation of Indian fantasy sports के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, बन्नी त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C C G L pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ हमारे दोनों टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.